नमस्कार दोस्तों, मैं राज पांडे, आप देख रहे हैं RCN today. आइए जान लेते हैं अभी के latest update के बारे में। अभी के अपडेट उत्तर प्रदेश लेखपाल भर्ती 2021 को लेकर है, जिसका विज्ञापन बहुत जल्द आने वाला है। आपके जहन में सवाल होगा कि किस महीने में विज्ञापन आएगा, शैक्षिक अर्हता क्या मांगी जाएगी, ट्रिपल सी अनिवार्य है या नहीं है, तो पूरी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। मैं आपसे को बताना चाहता हूँ कि पहले लेखपाल भर्ती का विज्ञापन उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से जारी नहीं किया जाता था। पहली बार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से लेखपाल भर्ती का विज्ञापन जारी होने जा रहा है और बम्पर पदों पर सपा शासनकाल में बारह हजार से अधिक पदों पर भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था। उस समय विभाग के माध्यम से भर्ती परीक्षा का आयोजन कराया गया था और मेरिट लिस्ट जिलावार बनाई गई थी, यानी कि हर जिले की अलग मेरिट बनाई गई थी। अब की बार पूरे प्रदेश की एक मेरिट होगी और प्रारंभिक अर्हता परीक्षा क्वालिफाई करने वाला कैंडिडेट ही लेखपाल भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएगा और मुख्य परीक्षा में बैठ पाएगा, क्योंकि यूपी ट्रिपल एस सी ने प्रारंभिक अर्हता परीक्षा का आयोजन 24 अगस्त 2021 को किया है। एक वर्ष तक आने वाली सभी भर्तियों के लिए वही अभ्यर्थी अप्लाई कर पाएंगे, वही कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे जो कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा क्वालिफाई होंगे। प्रारंभिक अर्हता परीक्षा की मेरिट परसेंटाइल के आधार पर बनाई जाएगी। परसेंटाइल कैसे बनाया जाएगा मैं आपसे को बताना चाहता हूँ। अगर आप 100 में से 90 नंबर पाए हैं और आपका सबसे हाईएस्ट नंबर है तो 90 को 100 परसेंटाइल मानकर वहीं से मेरिट घटानी शुरू होगी और 15 से 20 गुना कैंडिडेट को मुख्य परीक्षा के लिए बुला लिया जाएगा। अभी तो इस पर कोई डिसीजन नहीं हुआ है, लेकिन जो जानकारी मिली है कि 15 से 20 गुना कैंडिडेट मुख्य परीक्षा के लिए बुलाए जाएंगे। वैसे अप्लाई ज़्यादा से ज़्यादा करेंगे, क्योंकि आयोग ने साफ कह दिया है कि जब आप लोग अप्लाई कर लेंगे तो उसी में से हम शॉर्ट लिस्ट करेंगे, यानी कि 5 लाख अप्लाई करेंगे तब भी जो है 15 से 20 गुना कैंडिडेट ही मुख्य परीक्षा में बैठेंगे। तो अप्लाई ज़्यादा से ज़्यादा कराया जाएगा और बाद में शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। जो मेरिट के आधार पर चयनित किए जाएंगे, 20 गुना के अंतर्गत आएंगे, वही जो है मुख्य परीक्षा में प्रतिभाग कर पाएंगे। शैक्षिक अर्हता क्या मांगी जाएगी और शैक्षिक अर्हता कब की होनी चाहिए? देखिए, आवेदन की अंतिम तिथि के पहले आपके पास सारी शैक्षिक अर्हता उपलब्ध होनी चाहिए, क्योंकि लेखपाल भर्ती का जब विज्ञापन जारी होगा तो कम से कम 15 से 18 दिन आवेदन प्रक्रिया चलेगी और आवेदन की अंतिम तिथि मान लीजिए कि 18 अक्टूबर है तो 18 अक्टूबर के पहले आपके पास सारी शैक्षिक अर्हता होनी चाहिए। यानी कि इंटरमीडिएट अगर आप पास हैं किसी भी साइड से, चाहे आर्ट हो या साइंस हो, तो आप अप्लाई कर पाएंगे। आपकी आयु 18 से 40 वर्ष होनी चाहिए, इंटरमीडिएट प्लस आयु 18 से 40 वर्ष। अगर आप आरक्षित वर्ग के हैं तो आपको आयु में 3 से 5 वर्ष की छूट मिल सकती है।
मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए आपकी मेरिट अच्छी होनी चाहिए। मेरे द्वारा एक कटाप बनाया गया था। कटाप के संबंध में आपको इसके पहले भी जानकारी दी गई है कि कटाप किस प्रकार से तैयार किया गया था। जो कटाप बनाया गया है उसको आप लोग देख लीजिए। उस कटाप के आधार पर अगर आपके नंबर आते हैं तो आप मुख्य परीक्षा के लिए एलिजिबल होंगे। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। सभी के जहन में एक और सवाल है कि मान लीजिए हमारे पास इंटरमीडिएट है, आर्ट हो या साइंस हो, हमारी आयु 18 से 40 वर्ष है, हमारे पास निवास प्रमाण पत्र है, हमारे पास जांच प्रमाण पत्र है। अगर हमारे पास ट्रिपल सी नहीं है तो क्या हम लेखपाल भर्ती के लिए अप्लाई कर पाएंगे? बहुत ही अहम सवाल है और इसके संबंध में 100 में से 10 फीसदी अभ्यर्थी जानकारी मांग रहे हैं, क्योंकि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 24 अगस्त 2021 को कंडक्ट कराया गया। सत्रह लाख बासठ हज़ार के करीब कैंडिडेट इस परीक्षा में प्रतिभाग किए, बीस लाख तिहत्तर हज़ार पाँच सौ चालीस आवेदन किए थे, यानी कि पंद्रह फीसदी अभ्यर्थियों ने परीक्षा को छोड़ दिया और पचासी फीसदी अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हुए। मैं आपको बता दूं, सत्रह लाख बासठ हज़ार के करीब जो कैंडिडेट हैं जो कि प्रारंभिक अर्हता परीक्षा में प्रतिभाग किए थे, उनमें से दस फीसदी ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके पास ट्रिपल सी सर्टिफिकेट नहीं है। वे काफ़ी परेशान हैं। उनके जहन में एक सवाल है कि मेरे नंबर भी अच्छे हैं, मेरे नंबर बयासी हैं, तिरासी हैं, सत्तर हैं, पचहत्तर हैं और ट्रिपल सी नहीं है, तो क्या मैं मुख्य परीक्षा के लिए एलिजिबल हूँ? मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि लेखपाल भर्ती में ट्रिपल सी अनिवार्य है या नहीं है। मैं आपको बता दूं, जब सपा का शासनकाल था 2017 के पहले, 2015 के आसपास राजस्व लेखपाल भर्ती का विज्ञापन विभाग के द्वारा जारी किया गया था। उसमें ट्रिपल सी अनिवार्य नहीं था, उसमें ट्रिपल सी नहीं मांगा गया था और उसकी मेरिट जिलावार बनाई गई थी और काफ़ी अभ्यर्थियों ने उस परीक्षा में प्रतिभाग किया था और काफ़ी अभ्यर्थियों का चयन हुआ जो आज लेखपाल बनकर घूम रहे हैं, अपने विभाग का कार्य कर रहे हैं। मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि लेखपाल भर्ती के लिए अब ट्रिपल सी अनिवार्य होगा या नहीं। देखिए, चकबंदी लेखपाल की जो भर्ती आई थी उसमें ट्रिपल सी अनिवार्य था, लेकिन राजस्व लेखपाल भर्ती के संबंध में किसी को सही जानकारी नहीं, लेकिन मैं साक्ष्य के साथ आपको पूरी जानकारी दूंगा कि लेखपाल भर्ती में ट्रिपल सी अनिवार्य है या नहीं। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है लेखपाल भर्ती के लिए कंप्यूटर ज्ञान जरूरी है। अब राजस्व लेखपाल भर्ती की बात हो रही है या चकबंदी लेखपाल भर्ती की बात हो रही है, आपके जहन में यह भी सवाल गूंज रहा होगा, क्योंकि लेखपाल भर्ती का विज्ञापन एक बार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से जारी किया गया था। लेखपाल दो होते हैं, एक चकबंदी के होते हैं, एक राजस्व के होते हैं। तो चकबंदी लेखपाल भर्ती का विज्ञापन जारी हुआ था। आरक्षण में विवाद के कारण विज्ञापन को निरस्त कर दिया गया, पुनः अब विज्ञापन जारी किया जाएगा। लेकिन राजस्व लेखपाल भर्ती का विज्ञापन एक भी बार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के माध्यम से नहीं आया है। पहले यह राजस्व परिषद के पास अधिकार था। जैसा कि इसमें आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है कि समाजवादी सरकार में लेखपाल के पदों पर भर्ती का अधिकार राजस्व परिषद के पास था। प्रदेश में भाजपा की सरकार बनने के बाद उच्च स्तर पर राजस्व परिषद से इन भर्तियों का अधिकार लेकर उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को देने का विचार हुआ।
दे दिया गया। वर्तमान की स्थिति है, बहुत पहले का न्यूज़ है। यहाँ पर लिखा हुआ है, राजस्व परिषद ने इसके आधार पर प्रस्ताव बनाते हुए मुख्यमंत्री के पास मंजूरी के लिए भेजा है। वहाँ से इसमें कुछ जरूरी संशोधन के साथ लेखपाल पद की अर्हता के साथ कंप्यूटर की जानकारी होना अनिवार्य कर दिया गया है। यानी कि शासन के पास मंजूरी के लिए भेजा गया था कि समाजवादी सरकार में ट्रिपल सी अनिवार्य नहीं था, लेकिन वर्तमान सरकार में ट्रिपल सी अनिवार्य किया जाए। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, आप इसे ध्यान से देखिए, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। जरूरी संशोधन के साथ लिखा हुआ मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, जरूरी संशोधन के साथ लेखपाल पद की अर्हता के साथ कंप्यूटर की जानकारी होना अनिवार्य कर दिया गया है। इसके बाद भी यह तय नहीं हो सका है कि भर्ती राजस्व परिषद करेगा या फिर अधीनस्थ सेवा चयन आयोग, लेकिन अब तय हो गया है। बहुत पहले की यह खबर है, मैं बहुत पहले की खबर मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, लेखपाल भर्ती के लिए कंप्यूटर ज्ञान जरूरी। सवाल है, कंप्यूटर ज्ञान की बात की गई है तो क्या ट्रिपल सी अनिवार्य होगा? तो भैया मैं आपको बता दूं, अगर कंप्यूटर ज्ञान की बात की गई है तो ट्रिपल सी अनिवार्य होगा, इसमें दो राय नहीं है। यहाँ पर देखिए पूरी जानकारी दी गई है। यहाँ पर लिखा हुआ है कि राजस्व विभाग ने इस संबंध में नए सिरे से प्रस्ताव तैयार किया। इसमें लेखपाल भर्ती के लिए कंप्यूटर की अर्हता जोड़ते हुए अधीनस्थ सेवा चयन आयोग से कराने का प्रस्ताव भेजा गया है। सूत्रों का कहना है कि इसके आधार पर संबंधित प्रस्ताव पर मंजूरी दे दी है। आयोग भर्ती में धांधली रोकने के लिए ऑनलाइन आवेदन के साथ परीक्षा कराने की तैयारी भी कर रहा है। तो बहुत पहले की खबर है, लेकिन बाद में प्रारंभिक अर्हता परीक्षा आ गया और प्रारंभिक अर्हता परीक्षा होने की वजह से विज्ञापन में विलंब हो गया। विज्ञापन आपको अक्टूबर के तीसरे सप्ताह तक देखने को मिलेगा। अक्टूबर के तीसरे सप्ताह में लेखपाल भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया जाएगा और प्रारंभिक अर्हता परीक्षा का परिणाम कब तक आएगा, इसके संबंध में इस चैनल के माध्यम से बहुत पहले ही आपको जानकारी दी गई है। अब कट ऑफ कितना जाएगा, कितना सेफ स्कोर है, पूरी जानकारी के लिए, स्पष्ट जानकारी के लिए कट ऑफ किस आधार पर बनाया जाएगा, क्या कट ऑफ हो सकता है, कितने लोग बुलाए जाएंगे, पूरी जानकारी एक वीडियो के माध्यम से आपको दी गई है। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दिया हूँ, वीडियो को जरूर देखें। वीडियो को देखने के बाद आपको पूरी बात समझ में आ जाएगी कि आपको कितने नंबर चाहिए लेखपाल की मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए। इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन दबा दें और पर सेलेक्ट कर दें। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलें। जय हिंद, जय भारत दोस्तों, नमस्कार।